आज जो मैं आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, वो है Mawa khoya pittha, जो बिहार का बहुत ही फ़ेमस है। ये मानिए तो पूस पीठा इस भी इसे कह सकते हैं, जो पूस के महीने में ज़रूर बनती है। सभी के घरों में, बिहार में सभी के घरों में ये पीठा ज़रूर बनता है। ये ठंड के मौसम में शरीर को गर्माहट और बहुत ही पोषण प्रदान करता है। तो चलिए देखें इसे किस तरह से बनाएँगे और इसे स्किप मत कीजिएगा, ये फुल वीडियो आप ज़रूर इसे देखिएगा। Hello friends, amazing Amita kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बनाएँगे khoya Mawa doodh pitha. तो उसके लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम khoya ले लिया है और ये बाज़ार वाली khoya है तो ये घर जैसी तो नहीं है। तो इसे पहले हम लोग थोड़ा सा कढ़ाई में डालकर गरम करके थोड़ा सा इसे पिघला लेंगे। इसे थोड़ा सा कलर इसका और सुनहरा कर लेंगे। तो एक तरफ़ हमने कढ़ाई गरम कर लिया है और इसमें हम लोग जब कढ़ाई गरम हो जाएगी तो इसमें हम जितना हमारा khoya है उसे डाल लेंगे। डालकर इसे, ये मेरा तेज था गैस, इसीलिए थोड़ा सा गर्म है। इसे हम लोग धीमी आंच पर khoya को अच्छे से मिलाते मिलाते इसे अच्छे से एकदम फाइन अच्छा तैयार कर लेना है। इसे देखिए इस तरह से आप तोड़ेंगे, हल्का सा ब्राउन हो जाएगा। हम इसे हल्का सा पिघला लेते हैं तोड़ते तोड़ते। देखिए ये बहुत अच्छे से टूट गई है। अब इसे हमें धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए भूनना है, जब तक ये हमारा अच्छे से घी ना छोड़ दे। देखिए khoya हमारा बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। ये बहुत अच्छा सा कलर इसका आ चुका है। तो इसे हम क्या करेंगे अब, इसे हम ठंडे होने के लिए साइड में हम इसे निकाल कर रख लेते हैं। एक बाउल ले लेते हैं, उसमें हम निकाल कर इसे रख लेते हैं। इसे हमने बाउल में निकाल लिया है और ये बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं है और ना बहुत ज़्यादा गर्म है, ये नॉर्मल हमारा है। तो तब तक हम इसके मसालों की तैयारी कर लेते हैं। इसके फिलिंग के लिए, khoya में डालने के लिए हम तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने थोड़ा सा बादाम लिया है, हाफ कप से भी थोड़ा सा कम है, एक चौथाई कप और यहाँ पर हमने थोड़ा सा सूखा नारियल लिया है, दो टेबलस्पून मूंगफली बादाम लिया है और दो टेबलस्पून काजू लिया है, दो tablespoon kismish लिया है। तो kismish को छोड़कर सभी को हम थोड़ा ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए हमने दरदरा कूट लिया है इसे। साथ में यहाँ पर kismish डाल लेंगे। और ये जो हमने नारियल का बुरादा रखा था ना तो वो डाल लेंगे। आप चाहें तो सूखे वाले नारियल को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके भी डाल सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। देखिए, मूंगफली, बादाम कोई भी एकदम फाइन महीन पेस्ट नहीं हुआ है, वो हल्का हल्का सा ही पेस्ट हमने तैयार किया है, एकदम पाउडर नहीं बनाया है। और इसमें साथ में हम यहाँ पर चीनी डाल देंगे। आप अपने हिसाब से चीनी डाल सकते हैं। मैंने सात से आठ चम्मच डाला है, छोटे चम्मच से। आप इसमें अगर ज़्यादा आपको और चाहिए तो और भी आप डाल सकते हैं और थोड़ा कम चाहिए तो आप और भी कम कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से हाथों की मदद से मिला लेंगे ताकि सारा एक साथ अच्छे से मिल सके। देखिए कितना सुंदर सा कलर इसका तैयार हो गया है। यहाँ पर हमने चावल का आटा लिया है और ये हमारा तीन cup चावल का आटा है। आप इसके जगह सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मेरे पास चावल का आटा था तो मैंने चावल का आटा का इस्तेमाल किया है। साथ में हम इसे गुनगुने पानी से हम इसे इसका डो तैयार करेंगे। तो हमने साइड में गुनगुना पानी ले लिया है। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा डालते हुए और चम्मच की सहायता से मिलाते हुए इसे मिला लेंगे। यहाँ पर हाथों का इस्तेमाल अभी नहीं करेंगे क्योंकि ये गर्म है। जब थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए तो आप इसे हाथों की मदद से इसका इस तरह से सॉफ्ट डो तैयार कर लीजिए। ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट डो तैयार हो गई है हमारी। एक तरफ़ हम khoya लेते हैं और एक तरफ़ हम चावल का आटा ले लेते हैं और इसे छोटे छोटे गोली बनाकर तैयार करेंगे। देखिए, ये हमारी चिकनी सी है तो इसका मतलब कि हमारा डो बहुत अच्छे से तैयार है। दो छोटे चम्मच जो हमने नारियल, khoya और मूंगफली और ड्राई फ्रूट का तैयार किया है ना, उसे हम डाल लेंगे। डालकर इसे हाथों की मदद से प्रेस करते हुए इस तरह से हल्का हल्का सा हाथों की, हाथों को प्रेस करते हुए इसे गोल कर लेंगे। जैसे हम कोई पराठे बनाते हैं, स्टफिंग फीलिंग बनाते हैं तो जैसे गोल करते हैं ना, उस तरह से हम कर लेंगे और हल्के हाथों से इसे इस तरह से चिकना कर लेंगे और इन सभी को हम साइड में प्लेट में रख लेते हैं। देखिए, एक और मैं आप लोगों को बनाकर दिखाती हूँ। इस तरह से थोड़ा सा लोई लेंगे और लोई लेके हाथों, हाथ घुमाते हुए इसे चिकना कर लेंगे। कटोरी का शेप इसका दे देंगे। कटोरी का शेप बनाकर इसमें भी थोड़ा सा हम फीलिंग डाल लेंगे। दो चम्मच, छोटा छोटा चम्मच से, छोटे चम्मच से दो चम्मच डाल लेंगे। और इसे भी उसी तरह से राउंड करते हुए गोल कर लेना है, जैसे फीलिंग डालते हैं। और इस तरह से प्रेस करके हमें एक अच्छा सा गोली तैयार कर लेना है, बॉल तैयार कर लेना है। इसी तरह से हम सभी को तैयार कर लेंगे। चिकना चिकना, देखिए ये हमारा सब तैयार हो गया है। तो इसे एक तरफ हम दूध चढ़ा देंगे। दूध जब दूध में बॉयल आ जाएगी तो हमने जो बनाया है पीठा गोल गोल, उसे हम इसमें डाल लेंगे। डालकर चलाते रहना है क्योंकि नीचे से नहीं तो सट जाता है। तो इसे चलाते हुए हमें 10 से 15 मिनट तक, 15-20 मिनट तक हम इसे चलाते रहेंगे। ये आराम से अच्छे से पक जाएगी। देखिए ये हमारी अच्छे से पक चुकी है। ये हमने धीमी आंच पर 20 मिनट तक पकाया है और इसका दूध भी थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो इसमें हम 5-6 इलायची डाल देंगे फ्लेवर के लिए, इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। ये देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा केसर भी डाला है और देखिए इसका कलर और कितने अच्छे से हमारी पीठा हो गया है तैयार, बहुत अच्छे से पक गई है। ये देखिए मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ, बहुत अच्छे से ये पक गई है। तो इसमें इसमें हमें चीनी ऐड कर लेना है अपने हिसाब से, कम ज़्यादा कितना आपको मीठा खाना है उस तरह से आप डालकर मिला लीजिए। देखिए हमारा पीठा कितना अच्छे से तैयार हो गया है और ये बहुत अच्छे से पक भी चुका है। देखिए इसे काट कर दिखाती हूँ आप लोगों को कि इसकी फीलिंग कैसे बनी है और बहुत आराम से आसानी से ये कट जा रही है। देखिए इसकी फीलिंग बहुत ही अच्छे से निखर कर आई है और बहुत अच्छे से पकी भी है। आप भी बनाइए और खाइए।
अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो please like, share and और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जो हमारा लेटेस्ट वीडियो है आप सभी को मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ, एक नए दिन। Bye bye.